नमस्कार दोस्तों, मैं सोनम सर्मा, रियल स्टोरी चैनल के मादेम से आप सब के सामने एक ऐसी स्टोरी के साथ आजिर हूँ, जो आपको सोचने पर मजबूर कर देगी, एक ऐसा संद जो पिछले 5 साल से जील में है और उनके न्याई सडकों पर, और लगातार ये संख्या सार मिल का सफर तैकर कर आते हैं और हिसार की मिटी को नमन करके चले जाते हैं, आइए इनसे ही जाते हैं इसलिए हम यहाँ पे हमारे जो गुरु देल है, संत्रामपल जी महराज उनके दर्शनार था है तो क्या आपको यहाँ पे आज संत्रामपल जी के दर्शन होंगे? जी संत्रामपल जी के दर्शन तो हमें उनके अनियायों को पलपल होते हैं लेकिन हमारे गुरु जी बता दे हैं कि संत मिलन को चालिये तरजमाय अभिमान जो जो कदम आगे रखे सौसो एक जिसमान संतों की बाशा में जो संत को मिलने चलते हैं उसका भी बहुत बड़ा एक पून जिनाया है तो जहां पर ही संत रहते हैं वही उनका तीर सदाम कहलाता है तो इस समय हमारे संत्रामपल जी महाराच ही सार में है तो इसले वही हमारा तीर सदाम है आपके संत्रामपल जी महाराच ही है वो इस समय जेल में क्यों है और कि क्या करा रहा है कि उसने पाव साल से जेल देखा होगा अमात्मा गांदी जी का उदारन लेलो उन्होंने भी बहुत संगर्ष किया था आपके धर्म में कितना पखनवाद है पर कितना सच है कि आपकी साधना सास्त्रा अनूसार है तो वहीज सेम कारिया हमारे गुरु जी संत्रामपल जी महाराज कर रहे है जिस कारण से सभी जो समाज है उनका विरोत कर रहे है और आज उनको ये संगर्ष करना पड़ रहे है तो संत्रामपल जी महराजी के उपर जोबी की से से लगाएं गा जिस करण वाद जेरी में है क्या वो सब पूरान की कथा έχे है तो कोई भी कथा वाचत उस कथा को कुरानों को खोल दीखाता है जब कि हमारे गुरुजी है वो चार वेद, अठारा पुरान, छे शास्त्र, गीता, पुरान, बाइबल सब को खोल-खोल के लाइन टू लाइन पढ़ाते हैं और सब को दिखाते हैं बड़े प्रोजेक्ट पर के देख लो ये प्रमान है कुछ भी बताते हैं वो अथेंटिक ह अठार ये महाराज जी के बारे में झारे सब धर्मों को एक चुनवाती की है कि सब को बत Means ask महेशी का और पर तौरान झालो है उस पूर्ण परमात्मा का नाम कबीर साहिब है, बाइबल भी प्रमान देती है, गुरु गरन साहिब भी प्रमान देती है, पुरान शरील भी प्रमान देती है, चारो के चार फेद प्रमान देते है, गीता अड़े 8 का स्लोक नमबर 9 भी प्रमान देता है, कि उस अल्लाहु अ प्रप्राइब के हें दो हुआ जय को एंसावट वाल